तो हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मेरे पास अवेलेबल है Samsung Galaxy A14 5G और इस वीडियो में देखें कैसे आपने सैमसंग के फ़ोन के अंदर contact के shortcut को कैसे ऐड कर सकते हैं, यानी contact को home screen में कैसे ऐड करना या फिर edge panel में कैसे ऐड करना। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और ये तरीका सैमसंग के ऑलमोस्ट सभी फ़ोन में काम करने वाला है। यहाँ पर पहला तरीका रहेगा home screen और दूसरा रहेगा edge panel. अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या होगा, अब यहाँ पर आपको अपनी home screen के ऊपर होल्ड करके रखना होगा, सिंपली ब्लैंक स्पॉट के ऊपर जहाँ पर कोई एप्लीकेशन ना हो उसे आप होल्ड रखें। आपको नीचे विजेट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, उस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करें, आपको contact का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके आगे चार लिखा हुआ है। सिंपली इस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। जैसे यहाँ पर आपको क्लिक करोगे सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऐसे contact ऐड करने का, जैसे कि हम home screen इंटरनेट पर डेस्कटॉप ऐड करते हैं। दूसरा आपको contact का ऑप्शन मिल जाएगा, तीसरा डायरेक्ट डायलर, मतलब डायरेक्टली आप कॉल कॉल क्लिक हो जाएगा, और तीसरा आपको ऑप्शन मिल जाएगा डायरेक्ट मैसेजेस। अब यहाँ पर सबसे अच्छा ऑप्शन रहता है contact का, जो दूसरे नंबर का ऑप्शन है। यहाँ पर बेनिफिट ये होता है कि आप ईजिली contact के ऊपर क्लिक कर सकते हो, सिम वन सिम टू सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हो। क्लिक करें, ऐड के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। इस फ़ोन में फ़िलहाल एक ही नंबर अवेलेबल है, वो सैमसंग हेल्पलाइन नंबर, उसके ऊपर मैं सिंपली क्लिक करूँगा, बाकी contact में सारे डिलीट कर चुका हूँ। मैं यहाँ पर डन करता हूँ। अब दोस्तों आप देख सकते हो सैमसंग हेल्पलाइन नंबर यहाँ पर आ चुका है। मैं इसे जहाँ चाहूँ वहाँ रख सकता हूँ और यहाँ पर आप ऑन अनलिमिटेड contact को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और अगर वॉल contact के ऊपर किसी का फ़ोटो है तो यहाँ पर डायरेक्टली उसका फ़ोटो भी आ जाएगा। ये काफ़ी कमाल का तरीका है क्योंकि बहुत से न्यू यूज़र्स होते हैं, उनमें contact के अंदर भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स होती है, तो ईजिली आप यहाँ पर contact रख सकते हो और डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं, क्योंकि दूसरे जो ऑप्शन है कॉल का भी रहेगा। और जो दूसरा ऑप्शन रहता है वो रहता है edge panel का ऑप्शन। यहाँ पर आप contact को कैसे ऐड कर सकते हो। और दोस्तों edge panel आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल नहीं होगी, उसे एक, आपको एक बार इनेबल करना होगा। आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा, आपको डिस्प्ले के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा और जैसे आप डिस्प्ले पर क्लिक करोगे आप स्क्रॉल डाउन करें, आपको ऑप्शन मिल जाएगा edge panel का, उसे आप एक बार मैन्युअली ऑन कर दें। अब जैसे आप उसे ऑन करोगे आपको edge panel को इनेबल करना होगा। नीचे आपको सेटिंग का ऑप्शन दीजिएगा, उस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों बहुत से ऑप्शन है, उसमें आपको पीपल के ऑप्शन के ऊपर सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर सिंपली पीपल के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें और एडिट के ऊपर क्लिक कर दें ताकि आप contact को यहाँ पर ऐड कर सकें। आपको एक contact को एक्सेस करने की परमिशन देनी होगी। अब देख सकते हो नीचे आपको सिलेक्ट contact का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर आप क्लिक करें। जो भी आपका contact होगा यहाँ पर आप मैक्सिमम दस contact को या बारह contact को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर contact ऐड हो चुका है। अब बस मुझे बैक के ऊपर क्लिक करना होगा। आप देख सकते हो यहाँ पर सैमसंग का हेल्पलाइन जो नंबर मैंने contact ऐड करा यहाँ पर आ चुका है। अब मैं इजीली यहाँ से दस से बारह contact को ऐड कर सकता हूँ और जिसे चाहूँ मैं इंस्टेंटली कहीं भी कॉल कर सकता हूँ। मुझे पर्सनली edge panel का ऑप्शन अवेलेबल है क्योंकि किसी भी एप्लीकेशन में अगर आप हो तो वहाँ से भी आप डायरेक्ट edge panel को इनेबल कर सकते हो और किसी को भी ईजिली कॉल कर सकते हो। और home screen के ऊपर तो आप चाहो तो किसी का फ़ोटो भी रख कर उसे रख सकते हो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, मेरी यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इन दोनों में से आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा जो home screen का या edge panel का, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।